भाई लोग बस ड्राइविंग में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है जो भाई लोग हमारे बस चलाना सीखना चाते हैं उनके लिए आज का वीडियो बहुत ही महत्तुपूर होगा तो वीडियो को ध्यान से देखेगा और पूरा देखेगा ठीक है दोस्तों, आपको पूरी तरिके सारी बातें समझ में आनी चाहिए जो आपके driving सीखनें बहुत ही मतवगार साबित होंगी ठीक है देखे दोस्तों अगर आप driving सीखना चाहते हैं तो उसी तरीके से है ये कि जैसे हमको अगर कहीं जाना है माल लो हमको ऐउध्या जाना है तो जाने के लिए अगर हम किसी से पूछेंगे किस किस तरीके से जाया जा सकता है समझो पहले इस बात को तो आदमी अगर जो अध्या गया है वो आपको बताएगा कि भया अगर आपके पास बाइक है तो बाइक से जा सकते हो इस रास्ते से जा सकते हो अगर मालीज ये बाइक नहीं है तो आप बस से जा सकते हो साधन से जा सकते हो ठीक है आगे तो वो तरीका आपको बताएगा या आप पैदल किस मार्ग से जाएए इस रास्ते से होकर जाएए कि उस रास्ते सरवन मार्ग से जाएए प्रताब गरूट से जाएए ठीक है तो आपको किवर रास्ता बता सकता है लेकिन चलना आपको पड़ेगा दोस्तों तो इसके लिए ध्यान रखिए कि आपको ही अपने लिए मेहनत करनी है ठीक है कुछ पॉइंट जो है जो आपको सीखने में मददगार साबित होंगे वो पॉइंट हम लोग बताते हैं ठीक है वो रास्ता हम बता सकते हैं जो भी आपका गुरु होगा ड्रैबिंगु गुरु कि गुरु जी देखिए driving तो सब सीखना चाहते हैं लेकिन मेहनत कोई नहीं करना चाहता क्योंकि ट्रक में हमेशा conductor की जगे खाली रहती है लोग आते हैं और एक दो दिन काम करते हैं उसके बाद चले जाते हैं तो दोस्तों अगर आप कुछ पाना चाहते हो तो इसके लिए कुछ खोना नहीं पड़ेगा कुछ कर्ना पड़ेगा ठीक है यह point यादगे कि कुछ पाने के लिए कुछ करना पड़ेगा आपको तो आप अपने लिए करिए और दिड़ प्रतिग रहिए प्रतिग्या संकलप एकदम दिड़ होना चाहिए ठीक है दोस्तों किसी भी काम को अगर सीखने चाहेंगे आप लोग तो उसमें सुरुवात में सभी को समस्य आती है आप कोई इस्पेसल नही प्राब्लम फेस किया जो उस प्राब्लम को छेले और उससे पास हुए कहते हैं डर के आगे जीत है तो सुरुवात में सब को डर लगता है सब को समस्य आती है तो उसको डर को जिन्होंने जीता वो सफल है वो आज ड्राइबिंग सीख रहे हैं और बहुत से लोग आते हैं दो चार दिन में सीख करके और फेल हो करके नहीं चला पाते और चले जाते हैं लोटकर दूसरा काम करने लगते हैं ठीक है दोस्तों और एक पॉइंट याद रखिए कि एक ही बार जीवन में आपको ड्राइबिंग सीखनी है दुबारा फिर नहीं सीखना पड़ेगा एक ब को अगर आपके पासपूर्ट ट्रैलेंट है तो आप कभी बेरोजगार नहीं रहेंगे चाहे अमीर है हमने एक वीडियो में अपने बताया कि अमीर और गरीव सबको ड्राइबिंग सीखनी ही चाहिए तो दोस्तों चाहे आप अमीर हो चाहे गरीव गरीव के लिए तो समझ लिजे कि एक टेकनिकल हैंड आपके पास एक बहुत बड़ा गुण हो जाता है तो आपको छे महीने साल भर कुछ समय तो इसके पीछे बेश्ट करना ही पड़ेगा अगर आपको ड्राइबिंग सीखना है तो ये कोई दवाई या उसधी नहीं है कि घोर के पिला दे आपको असर हो जाएगा ठीक है आपको समय खराब करना पड़ेगा सीखना पड़ेगा आपको एकदम ध्यान लगाना पड़ेगा समस्या फेस करना पड़ेगा सबको आती है सीखने में समस्या वैसे आपको भी आएंगे तो दोस्तों लेकिन आपकी प्रतिग्या एकदम दिड़ हो है और तरीका इसके हमने पिछले वीडियो में बस चलाना सीखें का पार्ट वन सरल तरीका और पार्ट टू दोनों आपको पिछले वीडियो में हमने बता दिये हैं कि आसानी के साथ कैसे सीख सकते हैं अगर आपको सरलतम तरीके सीख ना है, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए, प्ले लिस्ट चेक रिए, प्ले लिस्ट में बहुत सारे ऐसे वीडियो पढ़े हुए हैं जो आपके ड्राइबिंच सीखने बहुत ही मददगार साबित होंगे तो दोस्तों और जागर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते वीडियो देख लेते हो सब्सक्राइब करिए निसूल करें फ्री है इससे कुछ आपका लगना नहीं है वो उल्टा आपका लाब यह होगा हम जो भी वीडियो डालेंगे वो तुरंत आपके यूटूब पे आपके मोबाइल पे पहुंच जाएगा ठीक है दोस्तों तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करने में बिर्कुल कोता ही मत कीजिएगा ठीक है और दोस्तों आपके लिए हम मेनत कर रहे हैं अगर अच्छा वीडियो लाग रहे हैं आपको अच्छा जानकारी दे रहे हैं तो आपको सब्सक्राइब करना चाहिए ठीक है बाकी इच्छा आपकी ठीक है दोस्तों आसा करते हैं कि वीडियो आपको आज का यूजफूर लगा होगा जो हमने बाते बताई हो पॉइंट याद रखिएगा सरलता के साथ आप ड्राइविंग सीख जाएंगे ये जरूर है ठीक है और विश्वास रखिए अपने प्रभू पे अपने आप पे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अपने मित्रों के पात वीडियो सेवर भी कर सकते हैं फिके दोस्तों सवस्त रहिए बेस्त रहिए मस्त रहिए राम राम जैशिया राम